वेलकम टू इशानी वीडियोज और माहिर द्वारा जो की शादी में बहुत बड़ा हरकम लाने वाली है अब हरकम क्या है चलिए वो भी बता देते हैं यहाँ पर अब आएगा माहिर का डूब्लिकेट अब यानि की माहिर का असली डूब्लिकेट कौन आ गया अब आपको बता दें बेला और उसके साथ ही लोग वो मदद करेंगे बेला की जो की यहाँ पर लाएंगे एक सबसे बड़ा टूइस्ट अब माहिर का डूब्लिकेट यानि क्रिश को सामने लाएंगे अब यहाँ पर माहिर को बदल देंगे और माहिर को क्रिश बना देंगे जिसके यहाँ पर एक बहुत बड़ा बदला होगा अब चलिए आपको और बता देते हैं क्या होने वाला है यहाँ पर यह शादी के अनॉंस्मेंट करेगी सबसे पहले रूही कि मैं शादी करने वाली हूँ माहिर से अब बेला माहिर से पुछेगी किया तुम उसे शादी करने वाली हो तो वो बोल देता है हाँ और उसी वज़े से बेला गुस्से में आकर वो बोलती है मैं विक्रिशे सादी करने जा रही हूँ अब इसी वज़े से यहाँ पर अभी ये खबर पहुंसती है किसी तरह से रूही के पास में रूही बोल देती है बहुत अच्छी बात है उसे शादी करने दो लेकिन यहाँ पर गेम ओवर करने की बात आ जाती है सुमित्रा बोलती है रूही से कि क्या अब हम अपना खेल खतम कर सकते हैं यहाँ पर वो रूही बोलती है कि नहीं अभी खेल खतम नहीं हुआ और वहीं दूसरी तरफ रूही काला जादू करते हुए आपको दिखाई देगी मतलब उनके पास जो शक्ति आती हैं वो कहीं और से नहीं काले जादू से आती है और उसके बाद में यहाँ पर सबसे बड़ा ट्विस्ट जो आने वाला है वो आपको देखने को मिलेगा इस शादी के सीक्वेंस के दौरान उसके बाद में सब यहाँ पर शादी की तयारियों में लग जाते हैं सब शादीयों की तयारियों में लगे पड़े हैं और यहाँ पर सब किसी को भी नहीं पता कि आखिर में बेला और महिलने क्या चाल चली है और सिर्फ यहाँ पर साथ देने के लिए कोई और नहीं विशाखा, विकरांत और उनके साथ में एक दो साथ ही और रहेंगे जो बिला का साथ देंगे तो आप कितने ज़ाद एक्साइटेड है शो को देखने के लिए आपके मन में और क्या सवाल है कमेंट करके जरूर बता दीजीगा अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगियो तो लाइक कर देना, शेर करना मत बूलना दोस्तों के जाथ में और सब्सक्राइब कर लेना और भी रियल और इंट्रेस्टिंग अपडेट्स के लिए अगर आपने सब्सक्राइब कर लिया है तो बेल आइकन भी जरूर प्रेस कर देना, थैंक यू